427 गराम पंचेतों को पुर्णता ओडियेप करा दिया है तर या बात है यह है संगीन का जादू संदीव जी के संगीन का जादू कुछ सुनाए ना कुछ बढ़िया वाला कुछ शंदिस गड़ी में भी आप सुना सकते हो कोई दिकत नहीं जैसे सर हम वहां की जो ट्रेडिश अला थी आला थी आला थी मांदर बाजे आये जमों गाओना थे खुले में सौच मुक्त गाओं हे बनाना सच तक नाराला सबो में लेगाना आये जमों गाओना थे अला थी का ला थी अला थी का ला थी मांदर बाजे आए जमो गाउनाचे गांदी जी के सपनाला पूरा करना है हम सो चले के उपियोग करना है गांदी जी के सपनाला पूरा करना है हम सो चले के उपियोग करना है आए जमो गाउनाचे अलती कलती मदर बाजे आए जमोगानाचे बिर्दा से लेते हैं उसको अमल में लाते हैं कितनी मुश्किल होती है सर मुश्किल तो आई क्योंकि लोग ये सोचते थे लोग आ रहे हैं गाह बजा के चले जा रहे हैं पहले बहुत सारी कठनाईयों का सामना करना पड़ता था सर लेकिन धीरे धीरे जैसे कि मैंने कहा कि कई चीजे लोगों को बताने से समझ में आती नहीं थी तो हमने जो रास्ता चुना संगित का और संगित दिल को छुता है संगीत का जो रास्ता हमने चुना सर और वहीं की ट्रेडिशनल जो हमारी भासा है पारमपरिक जो लेंगवेज है उसी में हम लोगों ने गाना लिखा और उनी के बीच में जो प्रश्टूद करके लोगों को गीत के माध्यम से और ऐसे नहीं तरह हम गाना गाय और वहां से चले गए लोगों को इंक्लूट करते थे उन उस गीतों में हम ताली बजवाते थे नचवाते थे भई खुशी की बात है काम अगर स्वच्छ बनेगा सर तो एक सवच्छता उत्सव की तरह हम उसको मनाते हैं और उस उत्सव में हम गायन वादम से से लोगों को जागरूप करते हैं सॉर और केवल सौचाले बना देने से कुछ नहीं होता हमारे टीम कैं संदेश सख्छता केवल संचाले बनाने से पूरी हुसका इस्ठाइत तो बनाए रखना हमेशा है का मेन उद्देश देरह लोगों को सभ़ाने बहुत ही बढ़िया और जाही से बात है कि आपको आपने अपने अपना पूरा जीवन पूरा दिन इस पूरे नेक काम में लगाया है तो आप वो बहुत साइज सम्मान भी प्राफ्ट हुआ हैं जड़ा लोगों को बताईए था कि उनका उसा बढ़ेगा जी सर सोला दो हजार सत्रह में सर नैस्टरल यूद फेस्टिवल में हम लोग आये थे रोहतक में जो हो रहा था वहाँ अमने चार पांच कारगरम दीए सर वहां हमें पेजल फटा मंत्राले से अपरीशेशन लेडर प्राफ्ट हुआ सम्मान प्राफ्ट हुआ सर और सेंटरल गवर्मेंट से दो भी अन्नोटिस नहीं जाता है हमेशा पहचान में आता ही आता है कुछ ऐसी घटना है जो अच्छी बुरी जी आप बताना चाहेंगे जो आपके इस सफर में आपने उसका सामना किया जी सर एक बार हुआ यह था सर हम कारेकरम करने जा रहे थे जस्पूर एक्षिली में जस्पूर से मेरा जो गाउं है 110 किलोमेटर दूर में है सर जा रहे थे हम तो रस्ते में एक बारो नाम का गाउं पड़ा वहां रोड के किनारे हमने देखा कि एक सौचाले में दर्वाजा नहीं है और उसमें लकडी काट काट के लकडी डाल दिये सर तो मैंने एकी पोला द्राइवर पूसरोका मेरे प्राइबर को गाडी रोपो उसमें गहर वाले से मिलना है मेरे साथ मेरा बाइब इस आग्री हमारे चीज है ौन्यों के लिए हम रखे हैं इसी को बेचिकर हंं बिमारि मार परते हैं तो इलाज करवाते हैं मैंने पकड़ लिया उन पुले में सौच करते हो, सौच करने की जगह में आपने लकडी डाल के रखा है, इतना खर्चा करते हो, तो बोली 5,000 खर्चा हो जाता है साल में बाबू, ऐसे बोली हमारे वहां के भासा में, मैंने कहा देखिए, आप लकडी निकालिए, सौचाले का उपियोग करिया, आपक जब हम आए वापस देखे, तो पूरा लकडी निकला हुआ था, मैंने 500 रुपे अपने जेब से उसमहिला को मुरुषकार में बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, आप से दर्शक कुछ सवाल पूशना चाहिए, हमारे दर्शकों में खास करके, बहुत जादा बच्चे ह जैसे कि मोनिका जी ने बताया इजजद घर, जैसे हमारा जो घर, जैसे हमारा जो घर, होता है, उसमें पूजा रूम होता है, इस्टोर रूम होता है, बैडरूम होता है, वैसे तुल्सी का जो चवरा होता है, उसे हम पूजा घर मानते हैं, और वैसे ही सवचाले जो है, घर की इजजद का घर है, ये बता के हमने गाह के लोगों को समझाया, कि देखिए आप के किया में तुप्योग होना चाहिए जी बहुत बढ़िया और कोई थाइंक यू यह मैं स्निहा पानले हूं रायन इंटरनाशनल स्कूल से मेरा प्रश्न यह है कि सरगार में कई गाओं में कई पिछड़े गाओं में शौचारे बनवार दिये हैं लेकिन वहां पानी की अगर हम खुले में जो करते हैं जैसे मान के चलिए नदी में हम सौच करने गए नदी में के वहां तो हम पूरा पानी गंदा कर रहे हैं तो पूरा पानी गंदा हो रहा है जब हम सौच को दोते हैं तो पूरा पानी गंदा होता है लेकिन जब हम सौचाले का उप्योग करते तो केवल एक लोटे पानी की आवस्कता हमको पड़ती है ठीक है तो पानी की तो मुझे नहीं लगता इतना मेजर प्रॉब्लम है और खांसगर हमारे छेतर में और कोई? हाँ, पूझे नमस्कार, मैं मंच शर्मार रायन इंटरनाशनल स्कूल से हूँ मेरा सवाल ये था कि क्या आपको लगता है कि जो आपने गाओं में थोड़े छोटे स्थार पर किया अगर आप वो एक बड़े स्थार पर करेंगे तो आपको एक बहुत बढ़ा प्रभाफ जालेंगे जी, आप ठीक आपने बहुत अच्छा परस ने किया हम तो चाहा रहे हैं हम सवच्छिता के लिए और कुछ अपने से कर सकें हमारी एक्चा है कि हम आज यहां पहुँचे और उपर जाएं सवच्छिता के लिए देखे हमारा फर्ज क्या बनता है हम एक भारत वासी है हमारा फर्ज बनता है कि हमारा भी देश सोत्ष हो हमारे देश में कोई बीदेश से आए तो कहें तो कहें ए場 वाँ इंडिया तो कितना सवत्ष देश बूंद बूंद से घडा वरता है जश्पूर में ने शुर्व किया मौनिका जी ने अपने क्षित्र में अपने लाके में शुरू किया यो प्रोगाम देहने के बाद आपके जैसे बहुत सारे लोग कुड़े होंगे जो इसके बारे में अबेरेने से निम्हार से लोग और व् olmuş चाहूंगे, अपने अपने अलाके में अपने समाज के बारे में सोचेंगे तो यह अव्यान एक से करें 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 कर तो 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 भाई मज़ा रहा है आप लोगों को यह बात हुए तो आईए हमारे एक अधी वशिष्ट गेस्ट हमें सुच्छदा पे एक संदेश दे रहे हैं आईए उनको भी सुनते हैं और मज़ा लेते हैं सुनाश्यू पांडे जी मेरे बहुत अच्छे विस्क्रे आईए मंच पर आप से हम क्योंकि आप तो मुंबई शहर में रहते हैं वैसे तो आप देहरादून के रहने वाले जहां तक नहीं नहीं दाल के रहने वाले पाड़ी आदमी और यह भी गाना गाते हैं स्वाठे बादागे कि आप पूरे मुहीम से कितने इंस्पायर थैं कितने उत्साइद हैं स्वच्छता के पूरे अवियान को लेगे जो हमारी सरकार में अबब्यान शुरूığını थो स्वच्छ rush भारत अवियान उस समय तक हमने भी नहीं सोचा था कि यह हमारी देश की इतनी बड़ी ज़रूर है या हो सकती है एक बड़ी पुरानी कहावत है हिंदी बोलू या कौन सी लैंगोज में बोलू कि मन चंगा तो कठोती में गंगा इसका मतलब अगर हम लोग समझने हैं सब अच्छी तरह से तो शायद हमें अपना देश स्वच्छ बनाने में बड़ी मदद मिल जाएगी